हांजी बच्छों आज स्टार्ट करने जा रहे हैं Compound Interest और Compound Interest के बारे में कहा जाता है कि ये चैप्टर बहुत ज्यादा ही Calculative है इसी वज़े से ये टाइम भी बहुत ही कंजूम करता है और इसके बारे में साथ में ये भी कहा जाता है कि complicated भी है chapter अगर आप number of student से अगर आप feedback लेते हैं chapter के बारे में कि आपका favorite chapter कौन सा है तो भूत ही rare student ऐसे मिलेंगे आपको जो ये कहेंगे compound interest मेरा favorite chapter है main reason उसके पीछे यही होता है कि calculation, time consume करना और थोड़ा सा concept इसका complicated ऐसा मैं नहीं कह रहा हूँ ऐसा बच्चों का मानना होता है तो यह जो chapter है बात करते है calculation की और यह time consume करने की तो आपको ध्यान से chapter को देखना है अभी मैं ज्येस से करवाऊंगा इसका कोई सा भी question आपका maximum से maximum 3 second या 4 second यह लेगा और ज्यादा ज्यादा अगर आप चली भी गए तो 10 second से तो उपर नहीं जाना तो अब यहाँ पर सबसे पहले student की मन में दो बाते आती है कि calculated बहुत ज्यादा यह chapter time consuming है जिसकी वे से ही सबसे पहले यह बात तो पर दिमाग से आप निकाल दो जब आपका सवाल 10 second में हो रहा है 10 second में ज्यादा भोल दिया है 3 second में कहा रहा हूँ 3 second, 2 second within second कोई साभी question हो कोई particular एक single question के बारे में नहीं कहा रहा हूँ अब कोई साभी question हो सब possible है तो यहाँ पर calculation और time का कोई issue का सवाल ही नहीं होता है अब दूसरा सवाल खड़ा करते हैं complicated है तो complicated में आपको बता रहा हूँ यह chapter में मैं जितने भी type discuss करूँगा तसली से आराम से उन सभी type को ध्यान में रखिए और जब पूरे type में discuss हो जाएगा तो आप कोई से भी book ले लीजे चाहे किरन SD आदव या फिर XYZ किसी की भी book ले लीजे आप आपका एक single question doubt में नहीं आएगा doubt ही नहीं आएंगे आपके तो अब यह complicated है वो सवाल भी हड़ जाता है अब कैसे आज यह start करते हैं बड़े द्यान से आप समझेंगे इस चीश को सबसे पहले हम समझते हैं कि compound interest है क्या ठीक है तो बच्चों compound interest के लिए पहले आपको एक example समझना होगा जिसे मान लीजिए हमारे पास में एक principle है thousand rupees rate of interest है 10% time है 3 year तो compound interest यह नहीं कहता है कि जो आपने मुझसे लोन लिया है जो आपने मुझसे उधार लिया है मैं उस पे interest लूँगा compound interest यह नहीं कहता है compound interest कहता है मेरा जो पैसा आपने इस्तेमाल किया है मैं उस पे interest लूँगा मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ compound interest ये नहीं कहता है कि जो पैसा आपने मुझे से उदखार लिया है मैं इस पे व्याज लूगा compound interest कहता है जो पैसा मेरे इस्तेमाल कर रहे हो मैं उस पे interest लूगा तो बात तो एक ही है जो उदखार लें गए वोई तो इस्तेमाल करेंगे नहीं, बात अलग है, कैसे अलग है, देखिए, उधार लेना और पैसा स्थेमाल करना, बहुत फर्क है, देखिए, थाउजन रुपीस है बच्चों, तो तीन साल, क्लिर है न, मान लेजिए, आपने ये उधार लिया, 1st Gen 2018, ये लिट कर लेते हैं, 2018 को अपने उधार लिया, चीक है, तो थाउजन रुपीस पर आप क्या करेंगे, सबसे पहले, आपने तो एक जन्वरी को तो उधारी लिया, 2018 में, मैं आपसे बात करूँगा, वो साल के एंड में, 31 December 2018 में मैं बात करूँगा, आपसे, और मैं आपसे बोलूँगा, कि सर मेरे जो है, मैं इंटर्स कैल्कुलेट करने आऊँगा, आप समझेए, मैं कैसे कैल्कुलेट करूँगा, इंटर्स, 18 के एंड पर आता हूँ, और मैं कहता हूँ, मेरे कितना पैसा आपके पास में आपने इस्तेमाल किया, आप कहेंगे, वही, 1000 रुपीस, तो मैं कहूँगा, उस पर, वह, 1000 रुपीस मुझे दे दो, और आपने पैसा यूज किया, तो उस पर आप मुझे 10% इंटर्स भी दे दो, यह दोनों चीज़ मुझे चाहिए, तो आप 1000 रुपीस पर इंटर्स एक साल के एंड में कितना इंटर्स बनता है, 100 रुपे, 10% के साफ से, कितना बनता है, 100 रुपे, एक साल के साफ से, तो बच्छो, 1000 रुपीस है, एक साल के एंड में, 2018 के एंड में, मैं कहूंगा, मेरा इंटर्स दीजिए, आपने जो मेरा पैसा अस्तेमाल किया है, वो है 1000 रुपीस, और उस पर 10% इंटर्स वो हो गया, 100 रुपीस, तो मुझे आप 1000 रुपीस, प्लस उस पर जो इंटर्स है, मैं वो भी लूँगा, 100 रुपीस, 1100 रुपीस हो गया, आप मुझे दे दीजिए, और यहीं पर चीज़े फिर कतम हो जाएंगे, आप कहते हैं, सर, अभी तो मेरे पासे पैसे नहीं है, मैं आपको नेक्स चेर दूँगा, मैं कहते हूं, ठीक आप नेक्स चेर दे देना, लेकिन आप इस बात का ध्यान रखना, कि आपको मुझे 1100 रुपे देने है, 1000 रुपीस तो आओ, जो मैंने आपको दिया था, और आपका इंटर्स भी हो गया है, बक बकाया, वो भी आपने पे नहीं करा, तो 1000 रुपीस, प्लस 100 रुपीस, तो 11 700 रुपीस हो गया है, यह मैं 30 दिसंबर को बात कर रहा हूँ, 2018 में, एक जन्वरी को मैं आपसे एंटरी करवा लेता हूँ, कि 1100 रुपे आपने मुझे से उधार लिया है, चीक है, क्लियर है, अब बात करते हैं, 2019 में आ चुके हैं, 2019 के एक जन्वरी को बात कंफर्म हो चु कि अब 2019 का भी end हो गया, अब 2019 31 दिसंबर पर आ गए, वो भी end हो गया, मैं कहता हूं, आता हूं, बोलता हूं, सर, मुझे interest दे दीजी, और जो मैंने पैसा आपको दिया हूआ है, वो दे दीजी, आप कहते हैं, कितना पैसा बनता है आपका, तो मैं कहता हूं, एक तो यह दे इस्तेमाल हुआ, प्लस में 130 रुपय, इंटर्स का भी इस्तिमाल हुआ मैं मिला फ़ाज होंगा कर रहे हैं तो यहां पर 1000 परक्रोंप évसाओप पूपर है लोगा लोगा जो चा न परषंट 10 लूसां मेरा इंटंट्रश पीस इस्तेमाल वहां केंड इर के लिए तो इस पे भी 10% लूँगा, इस पे भी 10% लूँगा, तो 110 रुपे, देखा जाए तो मैं ये बोलता, देखिए आपने मेरे 1100 रुपे का इस्तेमाल किया है, समझे, तो मुझे मेरे 1100 देदो, और प्लस उस 1100 पे 10% इंटर्स देदो, तो 110 इंटर्स बन जाएगा, तो आपको इंटर्स ऐसे भी निकाल सकते थे, आप सेपरेट निकाल रहे हैं, और सेपरेट निकालने के जिगए आप बोल सकते थे कि मेरे 1100 इस्तेमाल किया है, और इस 1100 तो मुझे देद नहीं थे, 10% इसको पर ब्याज बन जाता है, तो आप प्रिंस्पल पर भी इंटर्स लेंगे, और जो पिछला सभी इंटर्स है, उस पर भी इंटर्स लेंगे, अब ये बात करते हैं, कब के 2019 का एंड था, क्लिर रहें न, बात करते हैं, नेक्स्ट इयर, तो यहाँ पर भी मैं पहले प्रिंस्पल पर इंटर्स लूँगा, अब आपको पता नहीं क्या बकाया हो, सेकिंडियर के एंड में क्या का, मैंने पैसा लाओ, 1100 ये, पहले वाले बकाया, 110 रुपे, इस साल के ब्याज, वो कहते हैं, सर नहीं है, अगली साल पक्का दे दूँगा, मैं ठीक, आप अगले साल दे देना, बड़ धानकना कितना पैसा है, कितना पैसा आपको उपर धानकना, आपको ध्याने कितना हैं आपके उपर, 12,10 आपने मैं क कम्माइन करके बता दिया, बट इंडिजली बताओ, 1000 रुपी है मेरे प्रिंस्पल, 30 साल जो इस्तेमाल करोगे, जो 110 रुप, इस साल का व्याण भी, इस साल का व्याज भी इस्तेमाल कर रहा हो, बस यहीए क्या, यही है, और 1000 रुपे तो 30 साल मेरा यह यूज किया यह करने जा रहे हो 100 रुपे ब्याज भी पे नहीं करा वो भी यूज करने जा रहे हो बस यह यह और क्या है 100 रुपे इंटर्स भी कब दे दिया आपने है ना 1st येर का इंटर्स जो 100 रुपे है वह कब दे दिया आपने तो यहाँ पर मैं principal पर तो लूँगा ही यह इंटरस मेरा यूज हुआ है प्रिंसिपल लूगा ये ब्याज भी मेरे इस्तेमाल किया गया है और ये इंटस भी मेरे इस्तेमाल किया गया है तो इस पर भी लूगा या फिर आप बोल दीजिए कि पिछला कितना हजार पर तो इस्तेमाल किया है तीसरे साल अपने इसके सासत मेरे कितना ब्याज इस्तेमाल रहा हूं मैं प्रिंसिपल पर इंटरेस्ट ले रहा हूं और पिछले सभी व्याज पर भी व्याज ले रहा हूं जो सिर्ब मैंने 110 पर लिया है यह नहीं न तीसे साल के बाद कर रहा हूं न तो हजार पे इस्तेमाल किया है वो इसको दस रुपे ब्याज भी नहीं दिया वो भी यूज कर लिया वह सोर पहले साल का भी तो पका है आपके उपर वह इस्तेमाल हो रहा है जा फिर आप कह रहे हो बारास दस रुपे यूज कर रहा है सर आपका यह मानते हो क्लियर है तो बारास साथ में क्या का मैंने पिछले सभी ब्याजों पर ब्याज लेंगे प्रिंस्पल पर इंट्रस लेंगे और बच्चे कई वर गलती क्या गड़ते बस इस पर ले लेतें दस परसेंट पिछे अलब भूल जाते हैं यह गलतिया होती है रहां रखेंगे शीच का कि ले चार साल का होता ना तो चोत्रे साल पहले प्रिंस्पल लेता अब पिछले सभी ब्याज पर तीरियों को जोड़ देता और उस पर भी ब्याज लेता क्यों पैसे इस्तेमाल होता है न यह बासमाई ही नहीं आए अपको तो यहां पर देखिए यह क्या है यह टू यर कंप थर्ड-Yar compound interest है त्री-Yar compound interest है और यह कि फर्क है सेकेंड-Yar compound interest और टू- epoxy में फर्क है न लोगि यह पीछला भी आता और यह भी आता है और सेकेंड-्ण्वाला त्रड-टै आता है 3 year में पहले 3 हो आते तो खेर मुझे 3 year compound interest find करना है तो compound interest find करूँगा तो 100 121 331 समझ रहे हो तीन सो 31 रुपए है यह क्या हो गया हमारा compound interest हो गया और simple interest आपको पता ही है जो पैसा आपने मुझसे उधार लिया मैं उसी पर इंटस्ट लूँगा अजार पर लिया ना हर बार मैं इसी अजार पर भी लूँगा कंपाउंड जो मेरे इस्तेमाल किया मैं इस पर इंटस्ट लूँगा यह सजमाया को कंपाउंड इसका अब और भी एक्जामपल लेंगे इसीच के वह आप देखेंगे इसीच को यह तो बैठट वन हो गया है कि रहे है आपके मैंने में एक सवाल कर पाना तो बच्चों सिर्फ एक पर्टिकुलर में नहीं सिखा रहा मैं आपको पहले पहले मैं आपको छे मैथड़ सिखा रहा हूं छे मैथड किसी सवाल हर एक सवाल पर छे मैथड अपलाई हो जाएंगे लेकिन हमें क्या करना है जब सवाल आएगा उसके रेट को देख की उसके टाइम को देख करके उसके प्रिंसपल को देख करके कंडिशन को देख करके हम यह पर मुझे कौन सा मैथड ज्यादा है मतलब कौूंसा मैंसट ऐसा है जो ट्री सेकिंड बेंसर आणस तो शारे निकाल देंगे तो कौूंसा मैंसलों जो जल्दी शाल देगा कोई पूदिकुलर ऐसा में आटानी present revenue सबमें थी तीन सेकिंड में निकाल दे नाएं ऐसे नहींी गा कि रहें समझ रहे हो तो मैं अलग अलग मैंसर सीखिना होगा सेम कुश्चिन के आंसर को निकालने के लिए मैंसर बन समझ माएं आपको थ्री एर कंपाउंड इंटस अगर आमांट पूसा तो पता ही क्या हो जाता अमांट क्या जाता अमांट आपका 1000 रुपीस प्लस 331 1331 अमांट तो यह होता है अब बात करते सेकिंड मैथ्ड की आपको था कि यह सब्सक्राइब का ऐब करते हैं सेट के अजनरल की क्या हो रहा है मैं इसापनी कहानी को दुवा रिपीट करना चाहाओ हुआ इसमें कहा नहीं है हजार पे लिया जब 288 का एंड हुआ मैंने क्या का लाओ मेरा पैसा वापस करो और इस पर जो आपने इस्तेमाल के जो ब्याज़ू वापस करो आपने का सर कितने हो गए मैंने वड़ा थाउजन रुपीस वह गए और थाउजन का टैन परसेंट हंड थाउजन प्लस हंडर एक्वल्स तो 1100 रुपीस दो यह किया नहीं मैंने इतना पैसा हो गया तो यह बताने के लिए मुझे थाउजन रुपीस और इसका टैन परसेंट अलग से निकालना पड़ा फिर मुझे एड करना पड़ा क्यों ना मैं थाजन रुपीस का 110 परसेंट क करके आएगा यह आप जानते हैं समझते हैं अब इस चीज़ को अगर 10 परसें निकालते तो फिर सापको जोड़ना पड़ता एड करना पड़ता बड़ी क्या करेगा एड करके ता देगा तो मतलब क्या हो गया जी 1100 रुपीस आप कहते हैं अभी नहीं नेक्स्टेर लेना हो गया 19 का एंड मैं फिर कहता हूं लाओ मुझे मेरे पैसे दो आप कहते सर कितने पहले आपने क्या लिखा है पड़ो 1100 पर लिए थे ये मेरे 1100 का इस्तेमाल हुआ था तो इस 1100 पर मैं 10% लोगा आप सेपरेट सेपरेट भी निकाल सकते हो 1000 रुपीस पर 100 रुपीस पर और आप कम्बाइन करके भी निकाल सकते हैं उससे कोई फरक नहीं पड़ेगा तो एक तो 1100 रुपीस आपने मेरा यूज किया और उसके उपर 10% भी आज तो कितने बने बात ये अमाउंट है ना 1100 रुपीस इंक्लूञा है ये अत्व तरीक से इंक्लूडिड तो आपने 1100 से इस इय्सेमाल किया प्लस में 10% इसको इसको पर मैं इंक्लूड़ेगा मैं क्या कर सेथा हूँ प्लस में 10% में आपको और इंटर्स लूँगा तो फिर 10% निकालना पड़ेगा एड़ करके उताना पड़ेगा मैं क्या कर सकता हूँ 1100 उपीस का 110% अगर मैंने कर दिया तो 10% एड़ हो जाएगा 1210 ये क्या है 1210 रुपए कि मैं अमांट है ससेकेंड ऐर तक कोने तक अ कंकन अमांट है यह इंटर्सूण अमांट है कि है आपने कुछ नहीं छोड़ रखा ना तो आपने गया रात tutti ऊण थे ना वह सो चौड़ ऊर्णत हमांट है कि सर 2020 के स्टार्टिंग में सर हमने आपके 1210 रुपे लिए हैं ठीक है लो मैं आउंगा एंड में आया वो तो लाओ दो मेरे मेरे पैसा है आप कहते हैं कि सर 1210 रुपे तो आपके लिए थे प्लस में 10% इंट्रस क्योंकि स्थेमाल 1210 रुपे किया आपने तो फिर मैं 1210 का 10% निकालूँगा एड करूँगा उसे बेटर क्या है 1210 का 110 कर लेता हूँ यह डिरेट क्या आगया अमाउंट सुर्वें आई नहीं आपको डिरेट क्या आगया अपका अमाउंट तो मैं आपको यह समझाने जा रहा हूं मैं आपको यह समझाने जा रहा हूं यह क्लियर आपको method 2 में आप ये भी कर सकते हैं कि ये अलग बार बार calculate कर रहे हैं 1000, 110%, 110% और 110% इसको एक साथ भी लिख सकते हैं इसको simplify करेंगे तो 1331 इसे याद आए आपको percentage में future value क्यों वो change value पर हम उस पर change कर रहे थे तो ये percentage का क्या हो गया future value हो गया याद आए नहीं आपको clear है नीचे so fix है जो change आने उपर आना है तो इस सवाल को मैसे लेकिन फर्क है method first में compound interest आया second year compound interest आया, third year compound interest आया लेकिन method 2 में direct और direct और सिर्फ और एक amount आया है क्लिर है स्विमाय आपको ये method 3 की बात करते हैं इसी से formula की derivation दे रहा हूं मैं method 3 क्या है आप बेसिकली amount equals to principle ब्रैकेट वन प्लस आर बाइ हंडर्ड रेस्टू पावर टी ये structure है क्यों है ये structure अमाउंट equals to principle principle क्या है thousand रुपीस वन प्लस रेट क्या है 10% time क्या 3 आपको पता है कि percentage को अटा करके denominator में 100 लगा देते हैं तो fraction में आ जाता है 10% rate of interest percentage में 10 by 100 अब rate of interest fraction में परसेंटेज को टा करके नीचे 100 लगा देंगे तो वह परसेंटेज में नहीं है किसमें fraction में और fraction में कोई भी चीज टोटल क्या होती है फ्रेक्शन में कितनी होती है कि फ्रेक्षिन में पसंडेज में तो कोबेची टोडल हंडर होती है फ्रेक्षिन में कितनी होती है वन तो आपका वन क्या है टोडल मतलब प्रिंसिपल तो प्रिंसिपल तो मिलना ही मिलना है प्लस में वन का इतने टाइम्स वन बाइंट यह और मिलना है तो प्रिंसिपल प्ल आती है 110 बटे 100 की पावर 3 amount equals to 1000 multiply by 110 divided by 100 110 divided by 100 110 divided by 100 क्लियर है समझ गए कोई डाउट आपको क्लियर है क्लियर है तो मैं थर्ड क्लियर हो गया है समझ गए अब मैं कंडिशन ले रहा हूं जैसे मैं फोर्थ में डिस्ट करने जा रहा हूं कि मैं थर्ड फोर में अगर आप देखें बच्चे प्रिंसिपल मैं ले रहा हूं 5000 रुपए रेट ऑफ इंटर्स ले रहा हूं मैं 16-12% टाइम मैं ले रहा हूं 3 साल कंपाउंड इंटर्स पूछ रहा हूं मैं आपसे अगर आप 5000 रुपए पर पहले साल 16-12% कंपाउंड इंटर्स निकाल रहे हैं 3 साल का क्लिर है 5000 रुपय पर अगर आप सड़ 12% अपलाई करते हो तो 5000 का 10% 500 ठीक है ना 2% 100 और 12% 50 25 क्लिर है ना 25 तो 600 25 रुपय वह निवह देखिए इस पर हमें सबसे पहले और इसके अलावा पिछले सभी इंटस्वेंटर अब इस पर आप सबसे बार बार पसे लगाओगे ना कि दुबारा से तो फिर फ्रेक्शन में जाओगे पॉइंट में जाओगे यह में बहुत अच्छा काम कर रहा था जब जब रेट उपिंटस ऐसे हो और फिर आपका जो मैंने तीन सेकिंट में करने का जो प्रामिस क्या है उस प्रामिस पूरा नहीं हो पाएगा इसलिए यहां पर मैं एक फोर्थ मेथड बताने जा रहा हूं आपको वह फर्स मेथड से काम नहीं चलने वाला छीक है first method से answer तो आ जाएगा उसके मना नहीं कर रहा पर वो 3 second वाली बात नहीं आएगी आए fourth method सबसे जबर्दस method है मैं इसको मानता हूँ एक काम कीजिए यहाँ पर rate of interest को न फ्रेक्शन में ले जाएगे fraction में convert कीजिए कैसे 13-12% है तो यह हमारा 25 by 2% हो गया fraction में करने के लिए percentage अटा करके नीचे 100 लगाना होता है simplify करेंगे 1 by 8 अब आपका rate of interest किस में आ गया fraction में आ गया यह clear है नहीं आपको सुनायो अब क्या करना है time क्या है denominator को पकड़ लो सिरब सिरब किसको denominator को अगर 5 by 8 भी होता नहीं यह तब भी मैं 5 को avoid करता फिलाल और मैं 8 को लेके चलता denominator को पकड़ने आपको तो denominator को catch कर लिया आपने और आप देखिए यहाँ पर आपके पास में time क्या है 3 है तो denominator के उपर power 3 यूज करो आप तो यह 8 raise to power 3 क्या हो जाएगा 512 तो मैं नहीं है आपको तो denominator सब्सक्राइब यूज करो जो time है 2 होता तो मैं 2 यूज करता 3 है तो मैं 3 4 है तो मैं 4 यूज करता क्या हो कि 512 अब मैं let कर लेता हूं मेरा प्रिंसिपल है न पानसो बार आपके सब्रिंसिपल तो फाइफ थाज़ंड रुपीज है अरे रुपीज देना रुखिये आप मैं सवाल को रुपीज के लिए रोग दिता हूं 512 यूज क्रिंसिपल है यह मान लीजिए पानसो बारा यूणिट के आपका प्रिंसिपल है यह चीज़ आप मान लीजिए यह क्लेर आपको यूट मान लिया मैंने भी कोई डाउट किसी वच्चे को क्लिर है अब देखिए प्रिंसिपल यह आपका इमेजिनरी डाटा लिया है आपने बेसिकली प्रिंसिपल तो आपका 5000 मैं भी जानता हूं और आप भी जानते हैं बट यहाँ पर आपको लेट कर लिजी कि आपको प्रिंसिपल क्या है यूणिट में रुपीज बने यूणि आपको फ्रिंसिट्रें करना क्लिव आ कि रेट का शे Dash प्रिंसिपलू कि यूणिट में बारफ यूद्स सर्ट सेकिंड जेए प्रिंस्पल पर इंटस्ट लेंगे तो प्रिंस्पल पर वन वाई एट तो 64 उनिट कि वन वाई एट अप्लाई करना तो बहुत असान होगे न मारे लिए कि पांसो बारा मंटिप्लाइब है एक बड़ा आठ वो तो एक दम इसली कड़ जागा न तो 64 उनिट आगया पर तो लेंगे पिछले सभी इंट्रस लेंगे तो 72 उनिट हो गया तो कि यह एक एक यह सब्सक्राइब बात करतें थर्ड यहर की तो पहले प्रिंस्पल पर लेंटें वही 64 उनिट आएगा इसमें तो कोई डाउट नहीं है चीक है कि ए और इसके साथ में पिछले सभी इंट्रस पर इंट्रस लेंगे मैं ऐसा नहीं कहा रहा हूं कि पिछले सभी इंट्रस पर इंट्रस लेंगे तो अमारा 64 कि प्लस pros now 72 क्लिर फिर आप देख लेजी इस थीफार पर गर आप लेंगे तो आपका वन बाइट तो आपका एटी बन यूनिट कुछ सवालों के जवाब दीजिए प्रिंसिपल क्या है पांसों बारा यूनिट मनलिक देता हूं यहां पर ठीक है ना कि प्रिंसेपल क्या निकला पांसो बारा यूनिट मानते हैं कंपाउंट एंट्रस्ट क्या निकला आप देखिए आप इनको एड करिए 64 72 81 7 13 21 21 217 यूनिट अमाउंट क्या बनेगा अमाउंट क्या बनेगा इनको एड कर देते प्रिंसेपल प्लस पमें देस थीकि नो आपका nine दो साथ यह आपका amount बन गया इतना unit क्यों amount यह होता ना principle यह था और मेरा compound interest रहा तीन साल का मेरा amount रहा हजी difference between simple interest and compound interest difference between simple interest compound interest आपको पता है कि simple interest बस यह मिलता principle वाला यह मिलता बस यह मिलता simple interest बस principle पर मिलता है यहां आपका difference कैसे क्यों आ रहा है क्योंकि यह पर interest पर भी interest मिल रहा है तो difference के पीछे यह responsible है difference generate करने के पीछे यह responsible है यह तो है न नहीं समझे मेरी बात को बाकितो simple interest में भी यह मिलता है बस इसमें extra क्या मिला देश interest पर interest interest पर interest तो यह क्या हो गया हमारे पास में 25 25 तो difference between simple interest and compound interest क्या 25 unit simple interest क्या है उता आपको मालूम है जो उपर क्या आपको यह 3 साल का यह simple interest है 192 unit यह 64 64 यह simple interest में तुस्सरा भी मिलना था ता आपको SI भी मालूम है SI क्या है क्लिर रहे ना 192 तो युनिट सेंपल इंटरस है आपका कि सेकिंड यह कंपाउंड इंटरस क्या है कि सेवेंटी टू युनिट हर चीज़ पता है आपको डिटेल मैंटरस करना हर चीज़ मालूम है आपको अब देखिए क्या है इसमें खास बात इसमें आपको information कुछ भी दे सकता है जैसे मालूम प्रिंसपल दिया तो जो देगा सो नीचे रख देना है एक युनिट की value आ जाएगी जो दिया हुआ है वो नीचे रख देना जैसे मालूम प्रिंसपल दिया हुआ है तो नीचे क्या रखोगे principle क्यों principle का equivalent है compound interest दिया हुआ है तो नीचे क्या रखोगे amount दिया हुआ है तो नीचे क्या रखोगे difference दिया है तो नीचे क्या रखोगे simple interest दिया हुआ है तो नीचे क्या रखोगे second year compound interest दिया हुआ है नीचे क्या रखोगे जो दिया हुआ है वो नीचे रख दोगे, एक यूनिट के वैल्यू आ जाएगी, जो पूछ रहा है, उससे multiply कर दोगे, simple interest पूछ रहा है, multiply किसे करोगे, simple interest से, compound interest पूछ रहा है, multiply किसे करोगे, amount पूछ रहा है, multiply किसे करोगे, difference पूछ रहा है, multiply किसे करोगे, clear है, जैसे कि, य प्रिंसिपल था एग्री करते आप इछ इसे अपाँ जार कस में प्रिंस्पल इछिस एग्री करते हैं अब और यह आपका कितने इनित के यह 512 unit के equal है, पूछ मैं compound interest रहा हूँ, तो यह एक unit की value आ गई, आगे एक unit की value, यह रुपीस में है, यह unit है, तो एक unit की value आ गई, clear है, और पूछ मैं आप से compound interest रहा हूँ, तो multiply भाए, 270, तो आपका सीधा सीधा क्या जाएगा, compound interest, clear है, समझ रहे हैं, कोई doubt, तो इस तरीके से आप compound interest आप यहाँ पर निकाल सकते हैं, तो आप देखिए, यहाँ पर अगर principle ना दे, यह structure, तो आप rate बार-बार कहा लगाओगे, है न, principle ही गायब कर दे तो, तो इससे better, और यह method क्या है, यहाँ principle अगर ना भी दे, compound interest दे तो आपको क्या फर्क पड़ता है उससे, आप तो इस्तेमाल किसका कर रहे है, rate का, किसका यूज कर रहे हो, rate को फ्रेशन में लिया, उसी से principle बनाया, और उसी से structure त्यार कर दिया, compound interest दिया, principle दिया है, कोई बात नहीं, आप यहाँ पर rate से कर रहे हो न, solve इसको, आप compound interest दिया, तो नीचे compound interest रख दो, और जो समझ रहे है, उससे, multiply कर दो, आप मेरी बास समझ रहे हो नहीं, समझ रहे हो, क्या समझा रहा हूँ, clear है, या कोई doubt है किसी को, समझ रहे है चीच को, तो जो देगा सो, नीचे, और जो पूछ रहे है, उससे, multiply, खासियत क्या है इसके, कि कुछ भी दे दे, rate से निकाल देंग दे, third year compound index दे, principle दे, कुछ भी दे आपको, फरक नहीं पड़ता है, जो भी कुछ देगा, सो नीचे, जो पूछ रहे है, सो multiply, एक single method से, पांद, दस परकार के, अलग-अलग सवाल को solve किया जा सकता है, किसी में principle दे के, CI पूछ रहा है, किसी में second year compound index दे करके, amount पूछ रहा ह किसी में three year compound index दे करके, आप से difference पूछ रहा है, किसी में difference दे करके, आप से principle पूछ रहा है, सब पर applicable है, यह clear है आपको, इसको हम कहेंगे detail method, क्योंकि हर चीछ के बारे में detail है यहाँ पर, समय है आपको, clear है, यह method number कौन सा था हमारा, four, बात करते है method number five की हां जी, एक बच्चे ने पूछा, कि मान लो, उपर three by eight आता, तो आपको कोई फ्रक नहीं पढ़ता है, आप क्या करते, eight का cube करते, और हर बार आप interest का charge करते, three by eight, तो बस आप three by eight करते, तब भी point पर नहीं आएगा, क्योंकि हमने denominator का क्यूब कर लिया न, वो बार बार है, उसको perfectly डिवाइड करेगा, clear है न, तो आप three by eight charge करो, लेकिन जब आप principle बनाऊ गए न, तो denominator से बनाऊ गए बस, clear है, लेकिन आप charge करोगे interest, तो three by eight charge करोगे, भी आएगा सवाल भी करेंगे practice, हां जी, method five, देखो, structure एक, three R, three R square, और R cube, वेट, वेट किजिए भी, दस मिनिट कम सेखो, देखी, method है, method है हमारा, three R, three R square और R cube, यह percentage method है, यह हमारा, percentage, यह percentage method है हमारा, चीक है, clear है, अब percentage method में, आप सबसे पहले apply करने के लिए, पहले कुछ basic चीज़ सीखिए आप, हमारी एक आदत है counting कैसे लिखते है, 79, कैसे लिखेंगे, 7,9, 121, 121, 64, 64, ऐसे लिखते हैं, 45, 4, 5, अब इस method को apply करने लिए, थोड़ा सा change कीजिए, अपने नदर सर्फ इस method के लिए, 89, पीछे से लिखेंगे हम, 9, 8, 121, 121, पीछे लिखना की लिए आदर डालो, इस method में, easy रहेगा आपके लिए, clear है, समय आपको, अब देखिए, rate 10%, पीछे से करेंगे, यहां से नहीं करने लग जाना, पीछे से, 10 का क्यूब, 1000, 1000 रुपे, 10 का क्यूब, rate 10 है न, मैं अपने किस सवाल को, मैं इस सवाल को solve कर रहा हूँ, ठीक है, तो 10 rate मालीजे 10% है, ठीक है, तो rate अगर 10% है, rate अगर 10% है, तो यहां पर 10 का क्यूब, 1000, ऐसे नहीं लिखना, 1000, गलत है न, बस लेकिन, दो ही seat भर सकते हो, दो ही digit आप लिख सकते हो, जा digit नहीं लिख सकते हो आप, clear है, तो आपने 0, 0 और 10 रह गया, दो डिजिट भरा पीछेगा, बागे जो बच गया, सब को carry on करता, 10 carry forward करती है, जो 10 बचाता यहां नहीं, अब इसको दे दिया भाई, 300, 10 हो गया, वह नहीं हो, clear है, पहले square करना है, 10 का square, 100, 100 इन्ट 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 प्लस 10, वो जो अपने करा carry forward उसको add करता, देंगे, प्लस 10, तो 310, ऐसे लिखेंगे, 0, 1, अब जो 3 था न, इसको दे देंगे, इसके बाद, इसके बाद पॉइंट लग जाता है, तो बच्चे, compound interest आपका है न, 33.10 का तो कोई importance नहीं, इसने percent हो गया, समझ रहे हो, यह compound interest है, simple interest क्या होगा, आप कहते हैं कि सर चली बताइए, amount क्या होगा, तो यार principle तो इस case में आपका 100% रहेगा ही, जब percentage method apply कर रहे हैं, तो principle क्या रहेगा, 100% रहे गई, तो सर, amount क्यों हो जाएगा, यह इतना ब्याज मिलने आला है, 100% principle है, यह percentage इतना amount हो जाएगा, आपके सर, simple interest क्या होगा, 10% एक साल में, तीन साल में, तीस परसंट, उसमें तो कोई ब्याज है, ब्याज है, ब्याज है, चक्कर नहीं है, तो simple है यार, 30%, सर, difference क्या होगा, यहाँ एक 30.1 मिल गया, यहाँ 30, तो आपका 3.1%, अब इस case में, अगर आपको difference दे देगा, तो नीचे, क्या रखोगे, difference, difference, जैसे कि 1000 रुपए principle है, तो वो तो 100% के equivalent है, तो अगर आपको principle दिया हुआ है, तो नीचे principle रखोगे, पूछ रहा है, compound interest क्या है, तो compound interest क्या है, 33.1 से multiply कर दोगे, जोकि 100% की क्योंड़ाइब, डिवाड़ एक पसंट की value हाजाएगी, तो इसी की तरह, detail method की तरह, जो दिया हुआ है तो नीचे, difference दिया है तो नीचे, difference, principle दिया है तो नीचे, एक पूछ रहा है उससे मुल्टिप्लाइए रेशो गया दना अब इसकी प्रेटिस कैसे करें इसकी प्रेटिस आप देखे करेंगे जैसे मैं ले रहा हूं फर एक्जांबल चार पसेंट समझिए पांच पसेंट लेते हैं ठीक है फाइप पसेंट मैं थोड़ी प्रेक्टिस करवा रहा हूं इसके फाइप पसेंट ले रहा हूं तो फाइप पसेंट को अगर रेट अगर मेरा फाइप पसेंट है पीछे से करें शुरू यह दिवाग में होना चाहिए पहले पांच का क्यूब 125 पांच का स्क्यार 25 तिया 75 और प्लस 76 यह तो अच्छी बात है दो डिजिट थे दो डिजिट आगे है ना फिर पांच तिया 15 पांच क्या है 15.7625 कि सिंपल इंट्रस तो पांच यह 15 पंद्रा पसंट ही रहेगा डिफरेंस क्या है 0.7625 अमाउंट क्या है 115 दसामलव 7625 तो ज़्याद लिखने की जूरत नहीं है आपको मालूमिए कौन क्या है जो दिया वाए नीचे वो जो पूछ रहे है उससे multiply होगा नहीं होगा within second आपका यह calculation हो नीची clear है अब आप कहते है सर 4 पसंट ज़रा करके दिखाओ विखने क्या हो चार का 3 तो 4 सिक्स चार का 3 ताइमस तो चाटर का स्कार क्या होगा आपका आपका सोला भूला कहते है अरतालिस के कुछ कहरे नहीं हाता है कि चार तियाふारां डिफिरन्स क्या है टिर इटि FM Sahai सब पते हैं आपकोई यहांपर आमाउंट सो प्लस is जाता है यह िरनों जो दियावास वाशनी जो पुचाख से मंटिप्लाइं लेकिन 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 ये only 4, 3 years 3 साल का होगा न तभी ही apply करना आपका generally सवाल 2 साल और 3 साल पर होता है तो आपका सवाल उठेगा सर 2 साल पर होगा तो क्या करेंगी आईए, 10% 2 साल का देख लेते हैं ठीक है, method number 6 method number 6 देखिए 10% 2 साल का तो हम क्या करेंगे जो याद परसेंटेश के अंदर जो हम aggregate change करते हैं, वो simple देखिए मैं बताएता हूँ फिर भी नहीं आपको मालू में तो 10% 2 साल का तो 10 एक साल का प्लस 10 दूसरे साल का अब पॉइंट लगा दो पॉइंट लगा दो, इसको multiply करो और 100 से divide करना है 20.1% ये CI को represent कर रहा है difference को कौन represent कर रहा है, ये जो point के बाद है 1% अच्छा SI को यार ये पॉइंट से जो पहले है अमाउंट को ये CI प्लस में 100% 5% आप कहा रहें न, चलिए इफ आर इक्वल्स तो 5% तो 5 प्लस 5 पॉइंट दोनों को multiply करो, 25 और नीचे 100 लगानी जोर ते नहीं न फिर क्योंकि point आपका हो जाएगा आपका ही ठीक है न, clear है clear है बच्छो, जब point लगा रहें नीचे 100 लगानी की जूरत नहीं है फिर इस पे clear है न, तो आपका क्या हो जाएगा 10 दोनों को multiply है, so है न, तो 100 तो point किया तो 0 की कोई importance नहीं रहती है clear है न, सुझे में आगे आपको 21 point आप इसको इस तरी की से कर सकते है plus छीक है 10 प्लस 10 multiply so divided by so solve करेंगे, clear है तो आपका ये आजाएगा, ये 10 दस क्या हो जाएगा 20 इसको as a point use करना है 5% पर देखो 5 प्लस 5 plus multiply करो 25 divided by so तो ये आपका 10 हो गया point लगा दो, point हो जाएगा ये, ठीक है point 25 तो आपका difference क्या है, point 25 principle क्या है आपका, वो तो 100% ही रहेगा SI क्या है, 10 compound test क्या है, 10.25 तो दो साल को तो बहुत असान है 4% का, आप देखिए 448, 416, दिवाड़ ये पैसो point 16, तो difference क्या है, point 16 है simple test क्या है, ये clear है ना आपको 3%, 3, 3, 6, 9 clear है, 9 divided by 100 point 09, difference है इसमें आए नहीं है आपको clear है, कोई doubt आपको कोई doubt बचो तो ये हमने 2 year 3 year इस तरीकी से लेकिन आपका सबसे शांदर method ये आपका 4th, अगर आप कहेंगे, सर अगर rate नहीं दिया तो क्या करेंगे, और तो आपको पहले दिन ही तुछ सब कुछ नहीं पता लग जाएगा नो, उसके लिए कल भी आना पड़ेगा तो आप जो है, फिलाल ये detail method आप काम क्या है पहले इंचेहों method को revise करके आना फिर हम इस पर question करेंगे को कै